Hello students, welcome to my YouTube channel mathematics with avi garg. Students, इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगी log 3 की वैल्यू आप कैसे निकालेंगे। ना ही हम calculator का यूज़ करेंगे और ना ही हम log table का यूज़ करेंगे, ठीक है। log table का यूज़ नहीं करेंगे, ना ही calculator का यूज़ करेंगे, तब भी log 3 की वैल्यू निकाल पाएंगे। कैसे वो मैं आपको बताऊंगी इस लेक्चर में। बस आपको बेस याद रखना है, यहाँ 2 है, ठीक है। ना ही हमारा बेस 10 है, ना ही हमारा बेस ई है। कई क्वेश्चंस में, ज़्यादातर क्वेश्चंस में ऐसा ही होता है, हमारा log का बेस 10 रहता है, ठीक है, या फिर ई रहता है। ये चीज़ याद रखिए। एक तो यहाँ पर बेस है हमारा 2, ठीक है। अब देखो इसका हाँ, इसको क्वेश्चन करने से पहले एक चीज़ और आपको समझ आनी चाहिए। जैसे लिखा हुआ है हमारा कि log x, यहाँ बेस क्या है e, ठीक है, इज इक्वल टू वाई। तो आप इसको किस तरह से लिख सकते हो, x is equal to e की पावर y, ठीक है, x is equal to e की पावर y, याद रखिए ये चीज़। अब देखिए आपको ऑप्शन दिए हुए हैं यहाँ पर between four by three and three by two, चार बटा तीन और तीन बटा दो के बीच में होगी क्या इसकी वैल्यू, या फिर सेकंड ऑप्शन है seven by four and three, या फिर सात बटा चार और तीन के बीच होगी, या फिर सी ऑप्शन है three by two and five by three, तीन बटा दो और पाँच बटा तीन के बीच होगी इसकी वैल्यू, या फिर चार और पाँच के बीच में होगी, ठीक है। आपने ऑप्शन दे दिए हैं आपको, आपने बताना है इसकी वैल्यू कहाँ पर वेरी करेगी, क्या होगी, ठीक है। स्टूडेंट्स एक बात और, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। देखो आपकी वैल्यू किसको निकालनी है, log 3 की, इसको हमने मान लिया एक्स, ठीक है। अब देखो इस वाले फॉर्मेट से, इस वाले रूल से हम इसको क्या लिख सकते हैं, three is equal to two की पावर एक्स, ठीक है, ये हमने लिख लिया। अब देखो नाउ अब हमने निकाला 2 की power x is equal to 3 है ना, तो हमने क्या करेंगे क्यूब, तो 2 की पावर एक्स का क्यूब इज इक्वल टू इसका भी क्यूब होगा 3 का क्यूब, ठीक है। 3 का क्यूब क्या होता है, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस, ठीक है। अब देखो जो, जो ये 27 है ये हमारा क्या 32 से कम है, बिल्कुल कम है भाई, इसमें कौन सी बड़ी बात है, बिल्कुल 27 छोटा है, 32 ज्यादा है, ठीक है। अब 32 को आप क्या लिख सकते हो, 2 की पावर 5, 2 की पावर 5 का वैल्यू क्या होता है स्टूडेंट्स, काउंट करिए। देखो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, ठीक है। 2 की पावर 5 की वैल्यू क्या होती है, 32, तो ये किसके इक्वल आ गया, 32 को हमने क्या लिख दिया, 2 की पावर 5। अब देखो ये स्टेप ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स, 2 की पावर एक्स है और फिर उसको क्या है क्यूब, पावर के ऊपर पावर है, तो मैंने आपको बताया हुआ है पावर के ऊपर पावर होते हैं तो मल्टीप्लाई हो जाती है, ठीक है। एक्स को आपने 3 से मल्टीप्लाई करा तो क्या आएगा, थ्री एक्स, सिंपल, ठीक है, ठीक है, इज इक्वल टू। अब देखो ये इसी के इक्वल है, ठीक है, इस वाली टर्म का हमारा यूज नहीं, हमने छोड़ दिया, ये चीज़ इसी का इक्वल है, ठीक है भाई, हमने ये सब चीज़ें इसके इक्वल है तो ये लिख ली सिर्फ। अब देखो ये वाली टर्म इसके भी तो इक्वल है, इक्वल का साइन ही चल रहा है, ठीक है, और ये किससे लेस देन है, 32 से, ठीक है। और 32 को आप क्या लिख सकते हो, 2 की पावर 5। देखो एक एक चीज़ बताती हूँ आपको, ये तो इसके इक्वल है ना, तो ये चीज़ तो हमने लिख ली। अब ये 27 लेस देन है तो यहाँ भी क्या आ जाएगा, लेस देन, ठीक है, तो हम इक्वल टू वाला साइन तो हटा देते हैं, लेस देन वाला ले लेते हैं, ठीक है, क्योंकि ये तो इसके इक्वल है और ये इससे लेस देन है। सत्ताईस को हमने एक तरह से क्या लिख दिया, टू की पावर थ्री एक्स, क्योंकि इसी के इक्वल है, और ये क्या है, लेस देन बत्तीस, ठीक है, लेस देन बत्तीस, और ये किसके बराबर है, टू की पावर फाइव के। तो आप नेक्स्ट स्टेप में क्या लिख देंगे, टू की पावर थ्री एक्स, ये इसके इक्वल है ना, तो बत्तीस को आप टू की पावर फाइव लिख दो, लेस देन तो चल ही रहा है, टू की पावर फाइव। अब देखो बेस सेम है, यानी कि पावर भी किस बीच भी वही साइन आएगा जो यहाँ पर साइन है, टू की power three x less than two की पावर फाइव है, इसका मतलब क्या हुआ, three x less than five, ठीक है। क्यों, देखो जैसे ऐसा होता है टू की power x is equal to two की पावर वन, ठीक है, तो आप क्या कहते हैं, बेस सेम है और यहाँ पर साइन क्या है, इक्वल का, तो इन पावर्स के बीच भी यही साइन आएगा, यानी कि एक्स इक्वल टू वन, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर क्या है, लेस देन का साइन, तो लेस देन का साइन आ गया, यानी कि एक्स लेस देन क्या आ गया, फाइव बाई थ्री, ठीक है। अब देखो फाइव बाई थ्री मैच कहाँ कर रहा है, इस वाले ऑप्शन में ही हमारा मैच कर रहा है। एक्स का वैल्यू कहीं ना कहीं फाइव बाई थ्री से क्या आ रहा है, लेस देन, यानी कि हो सकता है इसमें से ये वाला ऑप्शन सही हो, कंफर्म नहीं है, अभी हमें थ्री बाई टू वाला टर्म तो नहीं आया ना हमारा, तो हमें वो भी तो लाना है। तो देखो इसे तो आप कर लीजिए बॉक्स में बंद, ठीक है। हमने यहाँ क्या करा था, टू की पावर एक्स का क्यूब, अब हमने करना है टू की पावर एक्स का स्क्वायर, ठीक है, लिख लीजिए टू की पावर एक्स का स्क्वायर, ठीक है, टू की पावर एक्स का स्क्वायर, टू की पावर एक्स इक्वल किसके हैं, थ्री के, थ्री यानी कि इसका ही तो स्क्वायर होगा, कुछ नहीं, सिंपल यहीं से समझ सकते हो स्क्वायर करने पर, ठीक है। Both side, both side square कर दीजिए, तीन का स्क्वायर और दो की पावर एक्स का स्क्वायर, ठीक है, सिंपल सी चीज़ है। इज इक्वल टू तीन का स्क्वायर क्या होता है, नौ, ठीक है, और ये क्या नौ बड़ा है आठ से, बिल्कुल बड़ा है भाई, इज इक्वल टू आठ को आप क्या लिख सकते हैं, टू की पावर थ्री, क्यों, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, बिल्कुल सही चीज़ लिखी है। अब बिल्कुल इसी तरह से जो मैंने आपको बताया ना, ये एक स्टेप एक्स्ट्रा लिखा है सिंपल, इससे ये भी लिख सकते थे, ठीक है, आपको समझाने के लिए ये चीज़ लिखी। यहाँ से आप क्या लिख सकते हो, नाइन किसके इक्वल है, टू की पावर टू एक्स के, पावर सेम, वो सॉरी पावर के ऊपर पावर है तो मल्टीप्लाई हो गया, ठीक है, तो क्या आ जाएगा टू की पावर टू एक्स, नाइन को हमने लिख दिया ये, इसके बाद क्या है, नाइन के साथ साइन ग्रेटर देन, ठीक है, आठ किसके इक्वल है, दो की पावर तीन के, तो सीधे दो की पावर तीन, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, बेस सेम है, यानी कि टू की power x greater than three, ठीक है, यानी कि एक्स का वैल्यू क्या आ गया, greater than sorry three by two, two का डिवाइड कर दिया सिंपल, ठीक है। अब देखो यहाँ क्या आ रहा है, एक्स की value less than five by three, लिख लीजिए एक्स की value less than five by three, ये वाली टर्म ही लिखी एज इट इज, ठीक है। और यहाँ पे क्या आ रहा है, एक्स क्या है, ग्रेटर देन है थ्री बाई टू से, तो लो जी लो एक्स ग्रेटर देन हो गया थ्री बाई टू से, ये देखो यही चीज़ लिखी है, इसको और इसको मैच करो, एक्स ग्रेटर देन है थ्री बाई टू से, एक्स ग्रेटर देन है थ्री बाई टू से, एक्स लेस देन है फाइव बाई थ्री से। अब इस वाली चीज़ को हटा दो, इसको देखो, इसको एक्स लेस देन है फाइव बाई थ्री से, ठीक है।
समझ आया आपको? यानी कि हमने क्या कर दिया, हमने बता दिया जो x है वो वेरी कहाँ कर रहा है, थ्री बाई टू से और फाइव बाई थ्री के बीच में। लिख लीजिए x कहाँ वेरी कर रहा है, थ्री बाई टू और फाइव बाई थ्री के बीच में, ठीक है। समझ आया? थ्री बाई टू और फाइव बाई थ्री के बीच में वेरी कर रहा है। और x आपने माना क्या था, log टू थ्री, ठीक है, बेस टू और वैल्यू किसका निकालना है, log थ्री। आपने इसको x माना, x की वैल्यू हमने बता दी थ्री बाई टू से और फाइव बाई थ्री के बीच में, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा स्टूडेंट्स, यानी कि इसकी वैल्यू क्या होगी, थ्री बाई टू और फाइव बाई थ्री के बीच में, यानी कि सी ऑप्शन इज करेक्ट। समझ आया स्टूडेंट्स? तरीका करने का याद रखिए स्टूडेंट्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। सो थैंक यू स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय बाय।